नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम, आज आप लोगों के लिए लाया हूँ डाक्टर A.P.J. अब्दुलकलाम जी धोरा लिखित, इगनाइटेड माइंड्स, तेजस्वीमन का हिंदी आडियो, तो आईए सुनते हैं इसका पहला भाग, स्वपन और संदेश 30 सितंबर 2001 को मैं राच्ची, जारखंट से वो कारो जा रहा था, जिस हेलिकाप्टर में मैं सवार था, वो तर्वने से ठीक पहले दुरगटना ग्रस्त हो गया, उसके इंजन में कुछ खराबी आ गई थी, जिससे वाजोरदर जटके के साथ जमीन पर आगिरा, पर उसमें सव हम सभी यात्री बाल बाल बच गए, मैंने इस शुर का सुक्रिया अदा किया, इस घटना से जरा भी विचलित हुए बिना, मैंने अपने पूरो निर्धारित कारक्रम के मताबित वो कारों में छात्रों को संबोधित करने चल लिया, रात में डाक्टरों के एक दल ने मुझ दवा लेनी ही चाहिए, उनके कहने पर मैंने दवा ले ली, जिसके असर से रोज के सोने के समय, यानि रात एक बज़े से काफी पहले ही मुझे नीन आ गई, सवेरे में हर रोज च्छा बज़े उठ जाया करता हूँ, मगर उस दिन आठ बज़े के बाद ही जाग पाया, उस रात मैं नीन में भी बहचैन रहा, जागते सोने के बीच विचारों की एक रेलगाडी सी रात भर चलती रही, इश्वर की सबसे सुन्दर प्रती अर्थात मानो जाती हिंसा से इस हद तक विभाजित क्यों है, उस रात मैंने अपनी कल्पना में ऐसे पांच लोगों को आप प्रती अर्थात में बातचीत करते सुना जो मानों की बहतरीन विशेष्टाओं का प्रतिनिधित्तों करते हैं और जिनका मैं काफी सम्मान करता हूं, उनकी बातचीत से मैंने अपने प्रस्ण का जवाब तलासना चाहा, इस अनुभाव में जो दरसल किसी सपने से भी कहीं ज़्यादा तीवर अनुभूत लिये था, लेकिन बहतर शब्द ना मिल पाने की वज़ा से मैं सपने ही कहूंगा, मैंने खुद को एक रेगिस्तान में पाया, जहां मीलो दूर तक रेथी रेथ पसरी हुई थी, आसमान में पूरा चांद चमक रहा था और रेगिस्तान चा गटाइश्टीन, समराट अशोग, अबराहम लिंकन तथा खलीफा उमर एक घेरा बना कर खड़े थे, तेज हवा में फैराते उनके धालित दवस्त्र, पवित्र एवं सोभायमान लग रहे थे, मैं समराट अशोग के बराबर में खड़ा हुआ, खुद को बावना मैसूस क कर रहा था, अशोग ने दो जीवन जीए थे, एक करूर विजेता का और दूसरा एक रहम दिल शाशक का, मैं उस अशोग के साथ खड़ा था, जो अभी जीत कर लोटा था, लेकिन उसे इस जीत की भारी की मचुकानी पड़ी थी, कलिंग यूद में तीन लाख लोगों को अ गुटनों के बल और अपना कवच तथा ताज उतार चुके थे, उनके पीले पड़े चेहरे पर मौत की परच्छाई साब दिखाई ले रही थी, उन्होंने आसमान की ओर देखा, उन्होंने चमकते शीतल चंद्रवा को निहारा और धर्ती मापर बरस्ती इश्वरी कृपा को देखा, फिर उन्होंने उस भायानब बेशिक को देखा, जिसे उन्होंने रचा था, और जिसमें हर तरफ रक्त ही रक्त बहरा था, सौंदर और तहशत के उठ्षाण में, उजली चांदनी और जमीन पर विखरे दुख दर्द से भरे ख्षाण में, जबकि स्वयम प्रक इश्वर के आधार पर मानो जाते में प्रेम का प्रसार करने के इश्वरी आदेश को स्विकार कर लिया, मैं वहां खड़ा था और हैरान हो रहा था, क्यों हुआ कलियुद, और फिर क्यों हुई महत्मा गंदी और अबराहम लिंकन की हत्या, तथा उनके जैसे कई अन्य हु क्या सरशक्तिमान इश्वर से अपनी क्रति में कोई चूप हो गई है, क्या दूसरे सर्चन के लिए मानो जाति का विनास अवश्यन भावी है, उस दिव्य सन्नाटे को भंग करते हुए महत्मा बुले, मित्रों जो दिव्य संदेश हमें सुनाई दे रहा है, वह सर्चन का ह चूँकि हम सभी धर्ति ग्रह के निवासी हैं, इसलिए हम मानोता को संदेश दे सकते हैं कि किस प्रकार अलग-अलग नसलों, धर्मों और भावनाओं के लोग शान्ति पूर्वक, सवहार्द तथा संपन्नता के साथ मिल जूल कर रह सकते हैं सर्वशक्तिमान इश्वर ने हम सभी को कुछ ना कुछ ऐसी अद्भुत विशिष्टा दी है, जिसे अपने कर्मों तथा विचारों से हम मानोता को सौंगते हैं क्या या सचमुच काम करती है, या कोई अन्य दिविशंदेश या सिक्षा है दिविशंदर को मनुश्यों की आत्मा में प्रवेश करना चाहिए, जिसे शरीव तथा मस्तिष्क में प्रशंदता का समचारों, क्या ऐसा संगव है अशोक ने कहा, मित्रों, मैंने तो एक बात समझी है, और वाया, कि किसी को दुख पहुचा कर जीत हासिल नहीं की जा सकती, असली विजय तो, शांदी का सामराज्ज है यरुशलम में प्रवेश करने के बाद, मैंने जाना, कि सभी इंसान बराबर हैं दूसरों को आपके रास्ते पर चलने के लिए मजबूर करना बेतु की बात है, आपको सिर्फ वही मिलेगा जो आपके भागे में लिखा है, इश्वर ही एक मात रसकता है खलीफा उमर्ड ने खुद की हैसियत को कभी उन खास अधिकारों के आईने से नहीं देखा था, जो उन्हें प्राप्त थे उनके लिए दोशासन चलाना पवित्र भरोसे की तरह था, और उन्होंने भरपूर कोशिश की, कि या भरोसा किसी भी तरह से तूपे नहीं अब आइंस्टीन की बारी थी, मैं अपने दोस्त वर्नर हैसन बर्ग के विचार दोहराना चाहूंगा आप जानते ही हैं कि पस्चिम में हमने एक विशाल समग्री जहाज का निर्मार किया है उसमें हर तरह की सुक्षू इधा है, लेकिन एक चीज नदारत है उसमें कोई दिशा सुचक नहीं है, जो उसे बता सके कि किस दिशा की तरफ बढ़ना है तैगोर तथा गांधी और उनके आध्यात्मिक पूरवजों को या दिशा सुचक मिल गया था इस यंद्र को मानो रुपी जहाज में क्यों नहीं रखा जा सकता, जिससे कि दोनों ही मकसद पूरे हो सकें इस पर महान अमेर की निता अबराहम लिंकन जिन्होंने गुलामी प्रथा के खिलाफ संगर्ष छड़ा था और जिनका जीवन कई माईनों में महत्मा के ही समान था बोले मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ प्रसन्नता एक परिवार के विभिन इस्तरों पर संबंद होने से मिलती है इश्वरी कृपा से ही मानो जीवन को आनंद की इप्राप्ति होती है धर्ती पर एश्वरी जीवन के दो तक्तों प्रसन्नता तथा आनंद है शायद लोगों और राष्टों के बीच इतना संघर्ष इस कारण से है कि शम्रदी पटोरने की अपनी जाह के चलते हमने इन दो तक्तों को विसरा दिया है हमें खुद से यह जरूर पूछना चाहिए कि मानों चेतना की क्या भूमिका है क्या राजनीतिक सोच, वैग्यानिक सोच, तथाधर्म शास्त्री सोच में उसके कोई भूमिका है क्या जीवन व्यापार में आध्यात्मित्ता की स्विकारिता है मात्मा गांधी ने रिसी अष्टावक्र को याद किया जिन्होंने कहा था हे मेरे पुत्र, तुम स्वयम वाच्चेतना हो जिसके भीतर से इस ब्रम्हांड की रचना हुई है और जो तुम से अलग नहीं है तो फिर किसी के भी स्विकारि या आश्विकारि होने का प्रशन ही कहां उठता है आईए शोशन और संघर्ष को त्याग, शांति तथा सम्रदि को जीवन कर्म का अंग्र नहीं इस ग्रह के लिए हमारा यही संदेश है हम जो भी करें, जो भी सिधांत प्रतिपादित करें वह मानोता की भलाई के लिए ही होना चाहिए अगली सुबह मैं चाय पीते हुए इस विचित्र सुपन के बारे में सोचता रहा क्या होता अगर हेलिकाप्टर कुछ अधिक उचाई पनियंद्राण को देता मेरी इस दुरगटना से कुछ घंटे पहले ही एक महत्तोपूर नेता तथा कुछ प्रतिभावान पत्रकारों को ले जा रहा हवाई जहाज दुरगटना गरस्थ हो गया था और वे सभी लोग मारे गय थे मैं सौभाग के शालिथा जो बच गया और फिर रात को यह विचित्र अन्भो क्या या मेरे लिए कोई संदेश लेकर आया है मुझे क्या करना चाहिए मैं निखड़की से बाहर जांका सूरच चड़ आया था और पुरुआई बह रहे थी मैं हमेशा ही प्रकृति के नजदीक रहा हूँ और उसे हमेशा एक दोस्त की तरह पाया है जो बगएर किसी संकोच के बस देना ही जांदी है आम के उस पेंड की तरह जिस पर लोग पत्थर फेकते हैं उसकी शाखाओं को तोड़ डलते हैं मगर इसके बावजूद वथके हरे मसाफिरों को च्छाओं और भूखों को फल देता है रामेश्वरम, थुंबा ये चंडीपुर का समुदर रहा हो पोखरण का रिगिस्तान हो अथ्वा है द्राबाद की अनबढ़ चक्ताने परत्रती ने हर उस जगा पर अपनी उपस्तिती दर्ज कराई है जहां मैं काम करता हूँ इस वज़ा से मुझे हमेशा यह बात याद रही है कि प्रकृति की सभी क्रतियों में दिव्वेशक तिछती है मैं अपने सपने के बारे में सोच विचार करता रहा लगकि मानो जाती में विनास की जबरदस्त एक्षमता मौजूद है इतिहास बताता है कि अच्छी ताकतों ने मानो जीवन को बहतर बनाने के लिए हमेशा कड़ा संगर्ष किया है इस तरह एक तरफ हमारे सामने गांधी तथा अन्यमहां संत महत्मा और शिक्षत हुए हैं जिन्होंने सुखी तथा मूले आधारित जीवन की शिक्षा दे जबकि दूसरी और दूसरे महायुद में लाकों लोगों की मौत और अड़बं किराय जाने की घटना हैं जिसने भरे पूरे तो शहरों को बरबात कर ढला बोस्निय संगर्स में हजारों लोग मारे गए इजराइल फिलिस्तीन संगर्स में मौतों का सिलसिला अभी जारी है और 11 सितंबर 2001 को तो आतंक वादियों ने नियू यूर्क इस्तित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर अपूर्व धंक से हमला कर कहर बर पाड़ा ला अपने देश में गोपाल गैस्तरास्ती को हिले जिसमें एक बहुराश्ची कंपनी की लापरवाही के चलते 30,000 लोग मारे गए थे और कश्मीर घाटी में जारी हिंसा से हजारों लोग मौत की नीन सुलाय जा चुके हैं 13 दिसंबर 2001 को जब भारत के कई निता संसत के भीतर थे तो आधंकवादियों ने पूरे देश को हिला कर रख देने का दुस्सा हसका डाला यह सब कहां जाकर रुकेगा क्या हमारी नियती में अपने ही हाथो अपना विनास करना लिखा है नहीं हमें सब का इस्थाई समाधान खोजना ही जोगा मुझे जीवन व्यक्ष नामक अपनी वहकविता यादा रही है जो मैंने कुछ वर्स पहले लिखी थी तुम मानो जाती मेरी स्रेश्ट क्रती तुम जीओ जीओ और जीओ तुम दो दो और देते रहो तक-ठक जब तक तुम बंद न जाओ एक दोर में खुशी और गम की दोर में प्रेम अविरल है प्रेम ही है मानोता का अभियान जिसे तुम हर रोज देखोगे जीवन रक्ष में तुम सीखो और सीखो तुम मानो जाती मेरी स्रेष्ट करती अपने सोपन में जिन पांच महापुरसों को मैंने देखा था वे अलग-अलग काल में हुए थे आदूनिक संसार में ऐसे इनसान खोत कम ही होंगे जो उन विशेष्टाओं का प्रतिने दिद्द्द करते हैं जो मस्तिष्क की प्रक्रति को समझने से पैदा होती है एक बार एक बच्चे ने मुझसे पूछा कि क्या मैंने महाभारत को पढ़ा है और अगर हां तो उसका कौन सा चरित्र मुझे सबसे प्रिये है उस महाकावे के बहुपक्षिये चरित्र मानोस भाव के लगवग सभी पहलूँ अच्छे तथा बुरे दोनों को बकूबी दर्शाते हैं मैंने उस बच्चे को बताया कि मैं महात्मा विदूर के चरित्र से खासा प्रभाविट हुआ जिन्होंने सत्ता की गलत हरकतों के खिलाप आवाज उठाई और जिन्में अधर्म की जारतियों के विरुद उस इस्थित में भी मोर्चा खोलने का साहस था जब बाकी सभी में हथिया डाल दिये थे आज हमारे नेताओं में से एक भी विदूर को ढूड़ पाना कठिन है इतने ग्यानी मनुस्य के होने की कल्पना भी कर पाना मुश्किल है और उस ज़्यान की दशा को प्राप्त होने को लक्ष बनाना तो इससे भी ज़्यादा दुरू है वर्तमान में सार्वजनिक जीवन का इस्तर तो और भी मिरुद साहित करता है बातचीत का छिछला इस्तर और एहनकार, लालज, इरश्या, नफरत, क्रूरता, लोग, भै, चिंता, तथा अशान्ती भी यही भाव जगाती है मैंने अपने भीतर एक नई संकल्पशक्ति की सुबा होती मैसूस की है एक महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए मैंने तै किया कि मैं भारत की सची तस्वीर को यहां के बच्चों में तलाशूंगा नेड़े के उस्ठण में मेरा अपना कार्रे और सोयम मैं मानो प्रिष्ट भूमी में चले गए मेरा वग्यानी करियर, मेरी टीम, मेरे पुरसकार सब के सब गौड़ हो गए मैंने उस शाशुत मेधा का अंस बनने की धानी जो सोयम भारत है मैंने हस्ते चहकते बच्चों के साथ मेल जोल बढ़ा कर सोयम से पार जाकर अपने भीतर को खोच पाने की अर्थात अपने ही भीतर मौजूद सोयम के उच्च धरातल को खलास लेने की उमीद जगाने की सोच लेगी कहा जाता है कि हर व्यक्ति अपने जीवन काल में अलग अलग चरणों से गुजरता है डक्तर वायन डवलू डायर ने अपनी पुष्टक मैनिफेस्ट योर डेस्टिनी में इन चरणों को देल्चस्प धंग से विवाजित किया है धावक की अखिलाडी का चरण, योद्धा का चरण, सत्ता धारी चरण और महापुरुस का चरण मुझे लगता है कि राष्ट भी इसी तरह से अलग अलग दौर से बुजरते हैं और इसी वरगी करण को राष्टों की स्थिति में देखें तो अंतिम दो चरणों को मैं बिग बरदर यानि बड़ा भाई और स्वानभूती चरण के नाम से पुकारता हूँ जरूरी नहीं कि ये चरण सिल्सिले वार हो इनका साथ साथ भी अस्तित्त हो सकता है जिसमें एक पक्ष अन्य के मुकाबले अधिक हार्म हो कोई भी राष्ट अपनी आजादी के संगर्श से उबर कर जब धावक चरणों में प्रवेज करता है तो वह उर्चा से सराबोर होने के कारण प्रदर्शन तथा उपलब्धियों की दोड़ में सामिल हो जाता है जापाउन, सिंगापूर और मलेशिया में यही हुआ है इस चरण को छोड़ने के बाद एक देश योधा के चरणों में पहुँचता है अपनी उपलब्धियों पर गर्व के भाव से भरा पूरा वह राष्ट दूसरों के मुकाबले सोयम की बेहतर इस्थित को दर्ज भी करवाना चाहता है और कभी कभी वह उन्हें पराभूत कर ऐसा करता है ऐसे में उसका एहम ही उसे संचालित करता है इस चरण से गुजरने के दावरान लोग अपने मुकाम तथा उपलब्धियां हासिल करने की दौड में वेस्त रहते हैं और जैसा डायर्म में भी लिखा है की तब उन्हें चिंता आगेरती है दूसरों को अपनी उत्विष्टता का लोहा मनवाना ही मुक्खे धेग होता है अगले चरण अर्था बड़े भाई के दोर तक आते आते एहम भाव में कुछ ठहराव आ चुका होता है और नई नई प्रोड़ता के चलते जागरुकता उन्हें दूसरे देशों तथा समाचों के लिए क्या महत्तों पूंड है या सोचने को प्रेरित करती है इस चरण में भी राष्ट उपलब्धियों के भाव से तो भरा होता है परंद वह अपनी ताकत को जताने के लिए बेचैन नहीं होता उनकी मूल सोच तब दूसरों की इस्थित में सुधार लाने की होती है पूर सोवियत संग ने कुछ देशों में विकास गत्विदियां परारब कर यही भूमिका निभाई थी जिस तरह किसी विक्ति के लिए योधा के चरण से निकल कर बड़े भाई की भूमिका ओढ़ना कठिम काम है उसी तरह राश्ट्रों के लिए भी यह दोर लाबकारी होने के साथ साथ कठिम भी होता है इस बड़े भाई की भूमिका वाले चरण से बढ़कर भी एक चरण है इसमें पहुँचकर ही कोई राष्ट अपना वास्तविक सार तलास पाता है यहां तभी पहुँचा जा सकता है जब किसी राष्ट को या समझ आ जाती है कि यह धर्ती किसी एक देश की बपौती नहीं है बलकि सभी की है और जब उसके नागरिक अन इंसानों के प्रती अपने दाइत्तों को बखुबी समझ लेते हैं इसे स्वान भूती का चरण कहा जा सकता है और भारत के पास इसे प्राप्त करने की एक्षमता निश्चित रूप से हो सकती है लगभग 43 वर्षों के अपने कारेकाल में मैंने कहीं संस्थानों को अपनी कर्म भूमी बनाया है परिवर्तन में तो पूंड है इससे नए विचार आते हैं ये नए विचार ही कुछ नया सरजनात्म कारे करवाते हैं 15 अगस्त 2001 को मैंने फिर से बदलाव करने का फैसला किया मैंने प्रधान मंतरी अटल बिहारी वाजपई को अपने इरादे से अउगत कराया मैंने इससे पहले भी कुछ मौकों पर उन्हें मुझे कारे मुप्त कर देने की बात कही थी लेकिन तब उन्होंने मुझे सलाह दी कि मैं अपना काम जारी रखूँ और उनकी बात रखी भी गई राकट रक्षेक्र में बीता मेरा पूरा जीवन जैसे विभिन चरणों में बढ़ गया हर चरण को राकट के कुछ आगे ले जाकर उसके प्रक्षेपडपत में डालने के बाद अलग कर दिया जाता है मैंने सन 1963 से 82 के दोरान भारती अंतरिक्ष अनुसंधाम संगठन में काम किया सन 1980 में भारत में अपने पहले उपग्रह पक्षेपड़्यान को कक्षेपित किया जिसने रोहिनी उपग्रह को उसकी कक्षा में भेजा और इस तरह हमारा देश विशिष्ट अंतरिक्ष क्लग का सदस्व बन गया मैंने SLV3 अभियान के परियोजना निदेशक के तौर पर टीम का नित्रत्व किया था हमारे इस प्रयास में सफलता ने देशों को उपग्रह पक्षेपड़्यान प्रद्योगी की तथा नियंतर्ण, मार्ग दर्शन, प्रोपल्सन और एरोडाइनमिक्स में विशेशजिता दिलाने के साथ साथ विभिन राकत का रालियों का डिजाइन तयार करना भी सिखा दिया इस सबसे बढ़कर इस परयोजना में संगठन को अलग-अलग संस्थानों जैसे अनुसंधान दधाविकास, आर एंडी, प्रयोक्षालाओं, उत्योगों और सैक्षिक संस्थाओं से प्राप्त सहियोग के आधार पर डिजाइन, विकास और प्रबंधन पढ़ालियों में विक्षित की, साथ ही इस कारिक्रम ने प्रत्योग की और प्रबंधन के सित्रों में नेतरत्त भी तियरा किया, इस परयोजना से चुड़े कई लोग आज भी विभिन अन्तिक्ष और रक्षा कारिक्रमों में मात्तोपूर्ण भूमिकाव में कारिरत हैं, या मेरा पहला चर प्रता भाई, प्रोफिसर, चतिजदवन और डाक्टर ब्रह्म प्रकाश, यह मेरे लिए सीखने तथा ज्यान बटोरने का समय था, दूसरे चरण की शुरुआत, संपनी सो बयासी में रक्षा अनुसंधाम और विकास संगठन D.I.D.O. से मानी जा सकती है, यहां भी रक्षपास्तर प्रद्योगी की नियंतन व्यवस्था M.T.C.R. तथा परमाणू आप्रसार संधी N.P.T. जैसे उकाणों के जरिये प्रद्योगी की मनाहीं की रक्षालाओं में काम करने का वस्र मिला जहां हमने सामरिक प्रिश्टि से महत्तवून पक्षपास्तरों के डिजाइन, विकास, उत्पाधन हैं और प्रचालन को सफलता पूरवक अंजाम दिया। इस प्रकार के सामरिक रूप से महात्वपून पक्षेपास्त्र भारत को किसी भी देश से नहीं मिल सकते बले ही उस देश के साथ हमारे कितने भी दोस्ताना संबंद क्यों ना हूँ इस अवधि में उतकरिष्ट शम्ताओं से युक्त तीन नई प्रयोक्षालाएं तैयार हुई इन में से एक हैत्राबाद इस्तिर अनुसंधान केंदर इमारत आर सी आई पक्षेपास्त प्रदोगी की से संबंदी थी दूसरी मुखे भूमी पर तथा तीसरी एक दूइप पर जो बंगाल की खाड़ी के तट पर चंडी पुर के नज़्दी किस्तित था इनके अलावा प्रयोक्षालाओं तथा सक्षिक संस्थानों द्वारा इजाद की गई महत्रपून प्रदोगी की बदालत देश प्रक्षेपास्त प्रदोगी की नियंता है वस्ता के दबाओं से मुक्त होकर एक प्रदोगी शक्ति के रूप में उबरा हमारी टीम अंतर महादूपी बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त आई सी बी एम समेर किसी भी प्रकार की प्रक्षेपास्त पणाली का निर्मान कर सकती थी इस चरण के दोरान मुझे कई सफलताएं और कुछ एक असफलत से सीखा और साहस के साथ उनका मुकाबला करने के लिए खुद को तैयार किया यह मेरा दूसरा चरण था जिसने मुझे असफलताओं के बीच प्रबंधन रसमात्व पूंड सबक सिखाया तीसरा चरण आणविक पूर्जा विभाग डी एई तथा डी आडियो और सेना के बीच जवर्दस्त तालमेल से भारत को परमाड शस्त्र संपन राष्ट बनाने के अभियान में भागयदारी का हो सकता है या अभियान भी पूरी तरह सखल रहा लेकिन जब अच्चे मुझसे पूछते हैं कि पिछले 40 वरसों में मुझे किसने सबसे ज़्यादा खुशी दी तो मैं उन्हें बताता हूं कि मुझे सबसे अधिक परसंदा तब होती है जब मैं हरते रोगियों को अपनी धमनियों में कलाम राजू और नरी इस्टेंट लगाए हुए और विकलांग बच्चों को लाइट वेट फलोर रियक्शन और्थोसिस एफ आर ओ कैलिपर्स लगाने के बाद उनकी तकलीफों को कुछ हलका होता देखता हूं ये दोनों ही प्रक्षे पास्त्र प्रद्वगी की मदद से हमें मिले हैं इस चराण के दोरान में विग्यान और प्रद्वगी की विभाग के अंतरकत कारे रत प्रद्वगी की सूचना, पूर्वानुमान तथा आकलन परसत TIFAC का दो कारेकालों तक लगभग आठ वर्षो तक अध्यक्षबार इस अवधि में कुल मिलाकर पांच सो विशे सग्यों के कारे दलों के काम की आधार पर प्रादोगी की विजन सन 2020 को तेयार किया गया इन कारे दलों ने विबिन अक्षेत्रों से जोड़े 5000 वैग्यानिकों और तक्निक विदों से प्राप्त जानकारी की मदद से यह काम किया था बाद में प्रादोगी की विजन दस्तावेच तथा राष्टियस प्रक्षा के पहलूँ को मिलाकर भारत से इसराप्ती मिशन IMM 2020 तयार किया गया नुवंबर 1999 में जब मैंने भारत सरकार के प्रमुप वैग्यानिक सलाकार का पदभार संभाला तो मेरे सामने इस योजना को विश्त्रित करने तथा कारे रूप देने की चुनोती थी वास्तों में या भारत को विक्षित राष्ट में तबदिल करने का रास्ता दिखाता है देश के लिए मानो यह दूसरी अंतरदेश्टी है शिक्षा, ख्रशी तथा कई गाउं का समन्विच विकास कारे फिलहाव प्रगति पर है इस विशे पर सरकारी मंजूरी प्राप्त करने के लिए कैबिनेट का तस्तावेज पेश किया जा चुका है इस तीसरे चरण के दोरान तस्तागत भागिदारी से प्रदोगेकी के उस्तर पर उर्चा बटोरना, समाज की जरूरतों के मताबिक तकनीकों का अनकूलन और देश के लिए अंतरदेश्टी तयार करने के कारे में मैं वैस्त रहाँ 30 सितंबर 2001 की हेलिकाप्टर दुरगटना ने मुझे एहसास कराया है कि तीसरे चरण को त्यागने का भी समय अब आ गया है इस बिचाड ने फिर 2 अक्टूबर को और जोर पकड़ा जब महात्मा गांधी के जन्म दिन पर मैं केरल में कोलम में माता अमरित आनदमाई के अश्रम में गया उन्होंने नेताओं तथा उद्यमियों की नई पिड़ी तैयार करने के लिए शिक्षा और अध्यात्म के एकी कराण पर जोर दिया 12 अक्टूबर 2001 को जबकि सूर के चारो और मुझे सत्तर ही परिक्रमा पूरी करने में तीन दिन बाकी थे मैंने परधान मंत्री को अपने आवकास प्राप्त करने की इरादे के बारे में आपचारिक रूप से बताया और एक महीने के भीतर ही कारमुक्त किये जाने का अनुरोध किया इस बार वे कुछ नरम पड़े और मेरा अनुरोध सुईकार कर लिया गया इस बीच मैं स्कूलों में आता जाता रहा कई राज्यों विशेश का पुर्वत्तर में असम और तिपुरत था जारखंड और तमिलनाड के कुछ एक स्थानों की यत्राओं के दोरान मैंने हजारों स्कूली बच्चों को संबोधित किया मैंने पाया कि मैं इस आयू वर्ग के साथ अच्छी तरह समवाद स्थापित कर पाता हूँ उनकी कल्कनाओं की उड़ानों में उनका साथ देने में मुझे विशेश कठिनाई नहीं होती इस से भी ज़्यादा महत्वकूंड तो यह है कि उनके साथ मिल जोल बढ़ा कर मैंने महसूस किया कि मैं उनके मन में विख्यान के प्रती अलग जगा सकता हूँ और उसके जरिये भारत को विक्षित रष्ट बनाने के अभियान से जोड़ सकता हूँ क्या या मेरा चौथा चरण होगा क्या मैं सफल रहूंगा मैं सचमुच इस बारे में नहीं जानता लेकिन एक बात मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ और वाया कि सपनों के अप्ति संकल्प बद्ध होने से बढ़कर कोई ताकत धर्ती पर तो क्या स्वर्ग में भी नहीं है सपनों में वाहुर्चा समाई होती है जो दिलों में रहती है और सपने ही आध्यात्मी तथा भौत्रिक पदार्थों को एक साथ लाते हैं मैं पिछले कई वर्षों से शोद और अध्यापन से जुड़ना चाह रहा था एसी उद्धेश्य से तथा इसकूली बच्चों के संपर्क में रहने की अपनी इच्छा के चलते मैं अन्ना विशुवे त्याले जो मेरा अपना विशुवे त्याले भी रहा है से जुड़ गया हूँ अचनात्मक्ता और उर्जा से लबा लब भरे युवाओं के बीच होना कितना सुख़त अहसास देता है इस विशाल उर्जा का रचनात्मक्त तरीके से राष्ट निर्माड की राह पर मार्ग दर्शन करने की कितनी बड़ी जिम्मेदारी इस देश के बड़े लोगों पर है हमादीत में गवाएं जा चुके आउसरों तथा असफलताओं के कारण नुकसान की भरपाई किस परकार कर सकते हैं